हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रेणुधर और आप सब लोगों का मेरे channel soft toys made in India में एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं इस आप लो, सब लोगों के लिए ये teddy pillow लाई हूँ। देखिए, छोटा सा बच्चों के लिए एक छोटा सा सिरहाना, बच्चों kids pillow लेके आई हूँ मैं। इसमें एक तरफ से मैंने देखिए इसमें कॉटन का क्लॉथ लगाया ताकि गर्मियों में भी आप इसको यूज़ कर सकें, और एक तरफ से मैंने गर्म कपड़ा लगाया जो अब आने, आगे आने वाली सर्दियाँ हैं तो सर्दियों में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मेरी वीडियोस को देखकर आप लोग भी बना सकते हैं बिल्कुल इस तरह से घर बैठे अपने बच्चों के लिए प्यारा सा पिलो। मैंने इससे पहले भी अपनी चैनल में एक और पिलो पूडल डॉग का आप लोगों के साथ शेयर किया है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। और इस तरह से आप घर बैठे ही बना सकते हैं। मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइए आप लोगों को कैसा लगा, और जब आप लोग बनाएंगे तो प्लीज़ मेरे मेरे साथ अपनी पिक्चर ज़रूर शेयर कीजिए मेरे व्हाट्सएप नंबर पे। मेरे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है। Uh, मैं अपने इंस्टा और मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, मैं अपने इंस्टा और एफबी पेजेस पे मैं डाल देती हूँ जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स मेरे को अपनी toys के पिक्स भेजते हैं, तो उस पे भी मेरे को फॉलो कीजिए। मेरे इंस्टा और एफबी पेज पे ज़रूर फॉलो कीजिए, पिंटरेस्ट पेज पे भी नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप जाके आप इसको लिंक को क्लिक करके वहाँ से आप उसमें मेरे को फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस तरह का छोटा सा प्यारा सा पिलो बनाना। और मेरी चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिएगा औरों के साथ। तो चलिए देखिए, material में सबसे पहले तो जो हम इसमें टेडी का फेस लगा रहे हैं उसका pattern चाहिए, जो आपको मेरी website से मिल जाएगा W W W dot renuscreativehub dot com. वहाँ से A4 size पे print निकालेंगे, cutting करके यूज़ करेंगे। उसके अलावा आपको फैब्रिक चाहिए, तो फैब्रिक में देखिए मैं इसमें दो चीज़ें यूज़ कर रही हूँ। एक तो मैं कॉटन का कपड़ा यूज़ कर रही हूँ और साथ में मैं ये शनील का कपड़ा यूज़ कर रही हूँ। आप दोनों सेम से भी बना सकते हो, दोनों साइड कॉटन से या दोनों साइड फर से, कारपेट से, वोल्वो से, फेल्ट से। मैं इसीलिए दो चीज़ें अलग अलग यूज़ कर रही हूँ क्योंकि दो साइड का जो पिलो है आप दोनों सीज़न में यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए सर्दी है तो आप शनील साइड में या फर साइड या कारपेट साइड में बिछाइए, और जब गर्मी आएंगी तो आप कॉटन साइड में बिछाइए। तो मैंने ये लिया है, इसको नर्सरी प्रिंट कहते हैं, कॉटन का कपड़ा है नर्सरी प्रिंट में। ये चाहिए मेरे को कोई सिक्स सिक्सटीन सेंटीमीटर मैंने इसकी हाइट ली है और विड्थ मैंने इसकी ली है कोई बाईस सेंटीमीटर, ट्वेंटी टू सेंटीमीटर। अब देखिए विड्थ हाइट भी आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। मैंने इसकी सिक्सटीन सेंटीमीटर ली है, तो आपकी अब अपना है कि आप कितना बड़ा आपको पिलो बनाना है उतने बड़े पिल्लो से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इतना बड़ा पिल्लो आपका कोई एक साल का बेबी, डेढ़ साल का बेबी तक यूज़ हो जाएगा।
उसके साथ में मैं ये शनील का कपड़ा ले रही हूँ। आप इसकी जगह फर, कारपेट, वोल्वो, फेल्ट कुछ भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। तो ये भी मेरे को इतना ही चाहिए जितना मेरे को ये कॉटन का कपड़ा चाहिए। साथ में मैं ये कारपेट यूज़ कर रही हूँ टेडी बनाने के लिए। मैं इसमें फ़र नहीं ले रही हूँ क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, फ़र जो होता है वो मुंह वगैरह में चला जाता है, उसके बाल वगैरह कई बार निकल जाते हैं, तो बेबी के लिए ठीक नहीं रहता। ये जो कारपेट होता है इसका गफ होता है, ये नहीं निकलता है, तो इस वजह से मैं ये इसमें यूज़ कर रही हूँ कारपेट फ़र, जो टेडी का फेस बनाने के लिए। Pen pencil tailor chalk mark करने के लिए, सीजर कट करने के लिए, सुई धागा सिलने के लिए मैं वैसे मशीन से सिल रही हूँ। और टेडी की आईज़, नोज़ भी आप ले सकते हैं टेडी की आईज़ नोज़, पर मैं नोज़ जो है कपड़े की ही बनाऊंगी, इसीलिए मैंने नोज़ नहीं लिया है। उसके अलावा पॉलीफाइबर फाइबर वूल ये आपको चाहिए कोई 300 से 400 ग्राम के करीब फिल करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले तो आप कपड़े पे टेडी का जो फेस है उसको मार्क करेंगे इसके ऊपर। तो जितना भी आपका ये फेस का जो है, जो आपके कटिंग में दे रखा होगा उसको आप मार्क करेंगे। जैसे कि ये इसका बैक हेड है, इसका ये एरो है और दो पीसेस काटने हैं, तो एक पीस इस तरह से मार्क कीजिए, एक पीस इस तरह से मार्क कीजिए। तो इसी तरह से जितने भी फेस के ये है, जो जो आपने जिस कलर में काटना है उसमें लेके आप इसको मार्क करके उसके बाद आप कटिंग कर लीजिए। देखिए अब सारे पीसेस की कटिंग हो गई है। अब सबसे पहले हम इसका ईयर जोड़ते हैं। अब देखिए ये चार पीसेस काटने थे, दो तो मैंने फर में काट, कारपेट में काटे हैं, एक इस तरह से रखे और एक इस तरह से रखे, और दो मैंने ये कॉटन के कपड़े में काटे हैं। आप जो जो इसमें नीचे वो दूसरा कपड़ा लगा रहे हैं फर, वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब आपकी मर्जी है, आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं शनील यूज़ कर रही हूँ तो मैं शनील का ये वाला पीस भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे आपने इस तरह से रखा और इसको यहाँ सिल दिया, या इस तरह से बना लीजिए, नहीं तो इस तरह से बना लीजिए। अब आपका ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको कौन सा चीज़ अच्छा लग रहा है, आप उसके हिसाब से यूज़ कीजिए। मैं ये कॉटन का कपड़ा ही यूज़ कर रही हूँ। तो दोनों को इस तरह से रखिए आप एक दूसरे के साथ में, जो ये सीधा साइड और इसका सीधा साइड, और यहाँ से सिल लीजिए, ये वाला पीस ओपन छोड़ दीजिए। तो इसी तरह से दोनों ईयर्स आप इसके रेडी कर लीजिए। जिनके पास मशीन है वो तो मशीन से सिल लीजिए, अब जिनके पास नहीं है तो वो सुई से सिलेंगे। तो सुई से सिलने के लिए देखिए इधर से सुई में धागा डाला और हाथ इस तरह से घुमा के और आपने इस तरह से निकालना है। देखिए हाथ इस तरह से घुमा के और इस तरह से आपने इसको सिल लेना है। तो इस तरह से आप जो हाथ से सिलेंगे वो इसी तरह से सिलेंगे। ये देखिए इस तरह से।
ये इस तरह से यहाँ पर जुड़ गया है। तो इसी तरह से आप इसके ये ईयर्स दोनों जोड़ के और इसको पहले सीधा कर लीजिए। देखिए दोनों ईयर्स जोड़ के मैंने सीधा कर लिया है, ये इस तरह से आया है दोनों ईयर्स। अब इसको क्या करना आपने, देखिए ये साइड फेस है दोनों और ये फोरहेड है। सबसे पहले तो इनके जो डार्ट्स है वो आपने सिलने, जैसे ये फोरहेड में ये डार्ट्स है इसको इस तरह से रखिए और सिलाई लगा दीजिए। और इसी तरह से ये साइड में दो डार्ट्स हैं, इनको भी आप इस तरह से रखिए और दोनों में आप पहले सबसे पहले सिलाई लगा दीजिए। उसके बाद में आपने साथ में फोरहेड ज्वाइन करना है, उसके साथ में ये ईयर ज्वाइन करना है। अब ईयर कैसे ज्वाइन करेंगे आप देखिए यहाँ पर ये निशान लगा रखा है इस तरह से। पहले तो इसको आप इस तरह से रखेंगे यहाँ पर इतना पोर्शन, और ऊपर से ये रखेंगे और यहाँ से यहाँ पूरा सिलाई लगा देंगे। तो इसी तरह से आपने कैसे करना है, इसको इस तरह से रखेंगे आप, ये वाला साइड अंदर आएगा, ये वाला साइड बाहर जाएगा। तो इसको यहाँ पर आप इस तरह से रखेंगे, ऊपर से ये और यहाँ से यहाँ आप इसको सिल लीजिए। तो सेम इसी तरह से दूसरे साइड से आप करेंगे, ये इस तरह से रखेंगे, ये अंदर के साइड में यहाँ पर इतना पोर्शन, और ये जो दूसरा वाला साइड है इसको इस साइड में रखेंगे आप इस तरह से और यहाँ सिल लेंगे। तो इस तरह से ये साइड फेस भी ज्वाइन हो जाएंगे और ईयर्स भी। ईयर्स यहाँ सिलने के बाद में आपने इस ईयर को यहाँ पर ले जाना है और यहाँ से सिलाई लगा देनी है। तो ये दोनों साइड में आपने इसी तरह से करना है, पहले यहाँ से सिल लेंगे, उसके बाद इसको यहाँ मोड़ के और यहाँ पर सिल लेंगे आप। तो इस तरह से करके और साथ में ये उसके साथ में ही फिर फोरहेड भी ज्वाइन हो जाएगा। ये देखिए अब ये फोरहेड भी ज्वाइन कर दिया और मैंने इसको ईयर को यहाँ पर जोड़ दिया, इस साइड से भी सिलाई लगा दी इसके साथ में। देखिए मैंने पहले इस, इसको ईयर और फोरहेड को इकट्ठे सिला और जो बाकी का हिस्सा रह गया उसको मैंने इस साइड पे, जो ये साइड फेस का हिस्सा है उस साइड पे ये देखिए सिलाई लगा दी है, ये देखिए इस तरह से। तो ये इस तरह से इसके दोनों ईयर्स हमारे टेडी फेस के जुड़ गए हैं। अब ये है इसका बैक हेड। तो इसमें सबसे पहले ये वाला हिस्सा ए से बी लेकर आपने आपस में सिलाई लगा दीजिए। आपस में सिलाई लगाने के बाद में इसको आपने इसके ऊपर रख के ज्वाइन करना है। पहले इसको सिलाई लगा देते हैं, तो ये आपस में इस तरह से कीजिए और यहाँ पर सिल लीजिए। देखिए अब ये बीच में सिलाई लगा दी है मैंने बैक हेड के। अब इसका जो ये सेंटर वाला पोर्शन है इसको आपने ये जो डार्ट है इससे मिलाइए और ये देखिए यहाँ से इस तरह से रख के पूरा यहाँ तक ही आ गया और इसी तरह से यहाँ से पूरा राउंड ये यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरह से पूरा राउंड आप इसको सिलाई लगा दीजिए।
देखिए अब ये बैक हेड हमने जोड़ दिया है। अब इस वाले पोर्शन में हम मज़ल जोड़ते हैं। अब ये देखिए मज़ल मैंने आ, उसमें काटा है, जो मैं इसमें पीछे हिस्सा लगा रही हूँ शनील का, उसमें से काटा है। आप इसको भी प्रिंटेड लगा सकते हैं, वाइट लगा सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। तो इसमें सबसे पहले तो इसका एक सेंटर ले लीजिए। ये देखिए मैंने एक सेंटर पे कट मारा है और इसका भी सेंटर का निशान ले लीजिए। तो आपको ये इस तरह से रख के देखिए यहाँ से और पूरा यहाँ तक, इस वाले यहाँ तक आपने इसको जोड़ देना है इस तरह से। ये देखिए ये पूरा यहाँ तक आएगा और इसी तरह से पूरा यहाँ राउंड में और यहाँ तक। तो ये जो पोर्शन है, ये जो राउंड वाला पोर्शन है, इस राउंड वाले पोर्शन में आपने ये मज़ल सिल देना है। मज़ल लगाने के बाद में आपने इसको यहाँ से इस तरह से यहाँ तक ज्वाइन कर लेना, पूरा ये पिंक वाला लेके, ये कारपेट वाला लेके और यहाँ तक ज्वाइन कर लीजिए। इसको ज्वाइन करने के बाद में आपने इस राउंड में ये वाला राउंड नोज़ लगानी है। अब ये वाली नोज़ आप किसी भी कलर में लगा सकते हैं, वाइट में, ब्लैक में। तो मैं थोड़ा सा इसी का डार्क कलर ले रही हूँ, पिंक का, तो मैं ये लगा रही हूँ। तो ये मज़ल बंद करने के बाद में आपने इसको इस तरह से और पूरा राउंड में इस तरह से सिल के ये नोज़ भी लगा दीजिए। देखिए अब ये नोज़ लगा दी है। अब हम इसकी आईज़ लगाते हैं। तो जो ये फोरहेड की लाइन है, ये फोरहेड की लाइन के साथ में यहाँ पर आपने इसकी ये आईज़ लगानी है। तो ये दोनों साइड से आपने लगाना है। इसको कट छोटा सा यहाँ पर लगा दीजिए। देखिए इस जगह पे लगाना है आपने ये फोरहेड की लाइन के बिल्कुल साथ में। तो इस जगह पे आप थोड़ा सा इसको कट लगा दीजिए पीछे और वॉशर फिट कर दीजिए। इसी तरह से आप दोनों आईज लगा दीजिए इसकी। देखिए अब आईज भी लग गई है। अब फेस इसका टेडी का बिल्कुल रेडी है। चलिए अब वो पिलो रेडी करते हैं। देखिए अब जो पिल्लो हमने सिलना है, जैसे कि मैंने आपको बताया पिल्लो का जो विड्थ है, ये जो है ये लेंथ, विड्थ कह लीजिए, लेंथ कह लीजिए, ये मैंने लिया है इसका ट्वेंटी टू सेंटीमीटर, सॉरी बाईस इंच, नॉट सेंटीमीटर, बाईस इंच लिया है। अब आप इसको कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये 22 इंच की है, आधा आधा इंच तो इक्कीस, साढ़े बीस या इक्कीस इंच का ये बनेगा। इसी तरह से जो इसकी हाइट है वो मैंने ली है 16 इंच, 16 इंच की, तो ये भी कोई 15 इंच तक बन जाएगा। अब सबसे पहला काम हमको क्या करना है, हमको ये टेडी फेस इसमें ज्वाइन करना है। तो हम इसका एक सेंटर ले लेंगे, इस तरह से इसको फोल्ड कीजिए और यहाँ पर सेंटर का मार्क लगा दीजिए।
इस तरह से ये देखिए सेंटर का मार्क लगा दिया दोनों साइड पे। अब आपने इसमें ये टेडी का फेस जो है ज्वाइन कर। अब फेस ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना है, ये जो सेंटर का हिस्सा है ये तो सेंटर में रहेगा बिल्कुल इस तरह से, और आपने दोनों साइड से इसको रख के निशान लगा दीजिए, जैसे कि ये मार्क और ये मार्क, यानी कि कहाँ तक ये आपका टेडी का फेस आएगा। अब इसमें आपने क्या करना है कि थोड़ा सा आप इसको राउंड में हल्का सा इस तरह से, जैसे ये है, इसको इस तरह से हल्का सा दोनों साइड पे आप इस तरह से कट लगा दीजिए। देखिए यहाँ से इस तरह से हल्का, तो यहाँ से इस तरह से एक हल्का सा राउंड का कट आप दोनों पीसेस में लगा दीजिए। देखिए अब ये छोटा सा कट लगा दिया, दोनों पीसेस में लगा दिया मैंने। अब आप इसको ये वाला साइड और ये वाला साइड सिल लीजिए। ये कट राउंड में नहीं सिलना आपने, ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन पहले सिलाई लगा दीजिए आप। देखिए अब ये दोनों साइड सिल दिए हैं। अब आपने क्या करना है, जिस साइड भी आपने फेस का फ्रंट साइड रखना है, चाहे आप प्रिंटेड वाले साइड रखें चाहे इस वाले साइड रखें, जिस साइड भी आपने फेस का फ्रंट वाला साइड रखना है टेडी का, उस साइड में आपने थोड़ा सा और गहरा कट ले लेना है। जैसे पीछे तो हल्का सा कट लिया है मैंने, तो जहाँ मेरे को, मैं इस साइड फ्रंट रखूँगी इसका फेस का, तो इसमें मैंने और थोड़ा सा हल्का सा और राउंड में इससे थोड़ा सा ज़्यादा एक इंच करीब नीचे और काट लिया है। अब इसको इसमें आपने ज्वाइन करना है, तो इसको इस तरह से आप देखिए यहाँ पर आएगा, ये इस तरह से लगेगा। तो आपने इसको यहाँ से इसके सेंटर से ज्वाइन करना शुरू करना है। इसको इस तरह से रखिए और देखिए इस ऐसे इसको पूरा राउंड में आप सिल दीजिए, यहाँ से लेकर यहाँ और इस तरह से। तो इस तरह से राउंड में आप इसके पूरी सिलाई लगा दीजिए। अगर थोड़ा बहुत यहाँ रहेगा भी उसको छोड़ दीजिए, वो बाद में हम इधर ज्वाइन कर देंगे। अगर आपको लगेगा कि थोड़ा सा कट बड़ा छोटा कई बार हो जाता है कटिंग में, तो उसकी कोई फिक्र नहीं है, वो हम बाद में इसको साइड पे और सिल के सेट कर देंगे। तो आप पहले इसको जितना भी है इसको इतना राउंड में आप सिलाई लगा दीजिए। ये देखिए अब ये साइड में जुड़ गया है और ये हेड भी हमने इसमें जोड़ दिया है। अब आपने क्या करना है, जो ये वाला साइड है, जो ये इसका हेड है, यहाँ पर एक आप कोई भी पुराना कपड़ा इस तरह से गोल में लगा दीजिए, इसको इसके साथ में इस तरह से सिल दीजिए। थोड़ा सा खुला छोड़ देना जहाँ से हम इसको फिल करेंगे, क्योंकि ये इसीलिए बंद कर रहे हैं क्योंकि जो पिलो का बाकी का रुई है फेस में स्टिफ ही रहे अलग से और बाकी का जो है वो अलग से रहे। तो इसको इसमें इस तरह से लगा दीजिए, थोड़ा सा छोड़ देना।
ये कपड़ा लगा दिया, थोड़ा सा छोड़ दिया मैंने, यहीं से हम इसको फिल करेंगे। अब आपने इसके बाकी वाले साइड्स भी जोड़ लेने हैं, तो बाकी वाले साइड्स में आप सिलाई लगा दीजिए। यहाँ पर छोड़ देना, कहीं पर यहाँ पर ही छोड़ दीजिए, नीचे नीचे का हिस्सा जो है यहाँ पर थोड़ा सा छोड़ दीजिए और बाकी आप इसका पूरा सिल लीजिए, इतना पोर्शन छोड़ दीजिए। यहीं से हम इसको फिर सीधा करेंगे, उसके बाद फिल करेंगे, तो बाकी साइड्स जोड़ देंगे। देखिए अब बाकी तीनों साइड से सिल दिया है, यहाँ पर मैंने खुला छोड़ा है। अब यहाँ से हम इसको सीधा करेंगे, लेकिन उससे पहले हम इसका जो ये टेडी का फेस है, सबसे पहले तो आपने इसको फिल करना है। इसको फिल करने के बाद में ये थोड़ा सा पोर्शन आप सुई से बंद कर दीजिए, फिर इसको सीधा करेंगे, उसके बाद हम पिलो फिल करेंगे। देखिए अब थोड़ी सी इसकी आईज़ की फिनिशिंग और उसकी माउथ बना लेते हैं, उसके बाद हम इस पिलो को फिल करेंगे। तो यहाँ से डालिए आप, देखिए आईज़ के पास में निकालना है आपने ये ये आप दोनों आईज़ के पास में कीजिएगा। देखिए साथ में ही नीचे <clears throat> थोड़ा सा खींच के इसको बांध दीजिए यहाँ पर, और इसी तरह से आप दूसरे साइड भी कीजिएगा। अब दूसरे साइड से ले लेती हूँ। और साथ में ही नीचे। थोड़ा सा खींच के, जैसे इस साइड से खींचेंगे ऐसे इस साइड से भी खींच के। अब ये होने के बाद में अब आप इसके, हम इसका माउथ बनाएंगे।
देखिए अब इसका माउथ बना देते हैं। तो ब्लैक थ्रेड मैंने डाला। अब ये मैं थोड़ा नीचे से निकाल रही हूँ क्योंकि इसका जो गांठ है वो नहीं तो यहाँ पर दिखेगा, इस वजह से। इसका ऊपर से इसके बाद यहाँ से बिल्कुल सीधे यहाँ पर। अब यहाँ से थोड़ा सा इसको, इसका यहाँ पर गांठ बांध के इसको सुई को कहीं और से निकाल दीजिए। देखिए अब बाकी पिलो को हम फिल कर लेंगे और फिर इसकी ये जो ओपनिंग है इसको सुई से हम बंद कर देंगे। देखिए अब मैंने इसमें फाइबर फिल कर दिया है। अब फाइबर भी अपने अकॉर्डिंग भरिए, कितना आपको भरना है कितना डालना है उसके हिसाब से आप देखिए इसमें फाइबर मैंने डाल दिया है तो ये रेडी हो गया है। अब इसका जो ये ओपनिंग है इसको हम बंद कर देते हैं। तो इसके लिए देखिए इसी तरह से जैसे सुई से सुई अंदर से निकाला, गांठ जो है वो अंदर रहेगा, तो इस तरह से आपने यहाँ पर इसको सुई से दोनों साइड से इस तरह से खींच के इसको बंद कर दीजिए। तो देखिए अब मैंने इसकी ओपनिंग बंद कर दी है। तो हमारा इस तरह से ये टेडी का जो पिलो है बच्चों के लिए, किड्स के लिए, छोटे बच्चों के लिए बिल्कुल रेडी है। इसको अगर आप चाहे तो यहाँ पर दो स्ट्रेप्स लगा के या बटन लगा के, स्ट्रेप्स लगा के आप इसको इस तरह से भी रख सकते हैं। देखिए तो ये मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिएगा औरों के साथ। Thank you for watching.